एक बार की बात है, एक घने और रहस्यमय जंगल में राज नाम का एक युवा लड़का रहता था। वह एक बच्चे के रूप में जंगल में खो गया था और उन जंगली प्राणियों के साथ बड़ा हुआ था, जो इसे अपना घर कहते थे। राज ने जानवरों के साथ संवाद करना सीख लिया था और उसे जंगल के रहस्यों की गहरी समझ थी। एक दिन खोजकर्ताओं का एक समूह जंगल में पहुंच गया और जानवरों के साथ राज के अनूठे बंधन को देखकर आश्चर्यचकित रह गया। उन्होंने उसे शहर वापस लाने का फैसला किया, यह विश्वास करते हुए कि वह उन्हें जंगल के छिपे खजाने के बारे में सिखा सकता है। सबसे पहले राज को शहरी जीवन में ढलने के लिए संघर्ष करना पड़ा। उसे जंगल की सादगी और सुंदरता बहुत याद आती थी, लेकिन समय के साथ वह दो दुनियाओं के बीच एक पुल बन गया। उन्होंने जंगल के बारे में अपना ज्ञान लोगों के साथ साझा किया और उन्हें इसका सम्मान करना और इसकी रक्षा करना सिखाया। जैसे जैसे राज बड़ा हुआ, वह एक प्रसिद्ध संरक्षणवादी बन गया, जो जंगल और उसके निवासियों के संरक्षण के लिए समर्पित था। उनकी कहानी एक किंवदंती बन गई, एक ऐसे लड़के की कहानी जिसने जंगल के बीचों बीच अपना घर ढूंढ लिया था और ऐसा करते हुए उसने दुनिया को प्रकृति के साथ सद्भाव में रहने का महत्व सिखाया।